नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज का विषय मेरा है वक्री ग्रह। वक्री या रेट्रोग्रेड प्लैनेट कैसे होते हैं, आज इस पर एक संक्षिप्त चर्चा करेंगे। चर्चा इसलिए भी ज़रूरी है, चर्चा इसलिए भी करेंगे क्योंकि अभी मैंने जो तीन चार वीडियोस डाले थे वक्री गुरु के ऊपर, अभी हाल ही में, कि गुरु के वक्री होने पर क्या प्रभाव पड़ेंगे, तो मुझसे कुछ श्रोताओं ने फ़ोन करके ये जानना चाहा कि पंडित जी, ये गुरु अगर वक्री हुए हैं, उसी राशि में हुए, राशि तो अभी बदली नहीं, तो इनके फलों में इतना अंतर क्यों आ जाएगा? क्योंकि गुरु अभी जो वक्री हुए हैं कुंभ राशि में और जिस नक्षत्र में हैं उसमें तो कोई परिवर्तन नहीं है, सिर्फ परिवर्तन है उनकी चाल में। अभी मार्गी चल रहे थे और आज से 20 जून से वे वक्री हो गए, तो फिर फलों में इतना फर्क क्यों होगा? आखिर क्यों वक्री ग्रह के प्रभाव बदल जाते हैं? जैसे गुरु कुंभ में मार्गी चल रहे थे तो उनके प्रभाव कुछ और थे, लेकिन आज 20 जून से वक्री होने पर गुरु के प्रभाव बदल जाएँगे। तो मैं बहुत संक्षेप में इसका उत्तर देने का प्रयास करूंगा। मित्रों, पहली बात तो ये जाने कि वक्री का मतलब जो लोग उल्टा या विपरीत से लगाते हैं और ये समझते हैं कि ग्रह अब विपरीत दिशा में यानी उल्टी गति से चलने लगा, तो ये बिल्कुल भी सही बात नहीं है, गलत अवधारणा है उनकी। गुरु के वक्री होने का ये मतलब नहीं है कि वे अब उल्टी दिशा में चलने लगेंगे। हाँ, दिखने में ज़रूर ऐसा प्रतीत होगा कि ग्रह अपनी उल्टी दिशा में चलने लगा है। ये केवल देखने का एक भ्रम है और ये भ्रम इसलिए है कि उस ग्रह की चाल या रफ्तार अब कम हो गई है। जब ग्रह की रफ्तार कम हो जाती है तो फिर वह देखने में ऐसा प्रतीत होता है कि वह अब उल्टी दिशा में गति करने लगा है। वक्री ग्रह मित्रों बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, ये मैंने अपने वीडियोस में बताया भी है आपको। और महत्वपूर्ण इसलिए माने जाते हैं क्योंकि इनकी जो फल देने की क्षमता होती है वह बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इनका प्रभाव बढ़ जाता है, ये अचानक फल देते हैं। ये प्रश्न अलग है कि वक्री ग्रह के फल अच्छे होंगे या ख़राब होंगे, ये अलग बात है। ग्रह का प्रभाव अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी हो सकता है, ये तो निर्भर करेगा आपकी कुंडली में उस ग्रह की स्थिति से।
कि वह उस कुंडली में कैसे फल देने की स्थिति में है। लेकिन ये बात, ये तय बात है कि वक्री होकर ग्रह अपनी अच्छे या बुरे प्रभाव देने की क्षमता को बहुत बढ़ा देता है। इसके अलावा ये जैसा मैंने बताया कि एकदम अचानक फल देने लगता है, अचानक फल दे देता है। आप सोच भी नहीं सकते अचानक उसके अच्छे या बुरे फल आपको मिल जाते हैं। उत्तर कालामृत के अनुसार उच्च राशि में बैठा ग्रह यदि वक्री हो जाए तो खराब फल देता है और नीच राशि में बैठा ग्रह यदि वक्री हो जाए तो वह उच्च के समान फल देने लगता है। इस सूत्र से ज्योतिष के सभी विद्वान परिचित होंगे। मैंने ऐसे कई चार्ट्स देखे हैं जिसमें जुपिटर अपनी उच्च राशि कर्क में बैठे हैं लेकिन वक्री अवस्था में। अपनी दशा आने पर, अपनी दशा आने पर जातक को बहुत खराब फल दिए। तो ये सूत्र अप्लाई भी होता है, ऐसा मैंने देखा है। एक सेमिनार में मेरी एक विद्वान ज्योतिषी से बात हुई थी। वे करीब सत्रह वर्षों से वक्री ग्रह पर रिसर्च कर रहे थे। उन्होंने भी एक सूत्र मुझे बतलाया था, मैं आज आपसे उसको शेयर कर रहा हूँ कि गुरु जब वक्री हों कुंडली में तो वह अपनी मूल त्रिकोण राशि यानी धनु के फल खराब कर देते हैं, यानी उससे संबंधित बातों में दिक्कतें दे देते हैं। हालाँकि ये किसी ज्योतिष की टेक्स्ट बुक में मैंने लिखा हुआ नहीं देखा, लेकिन ये उन विद्वान ज्योतिषी के अनुभव की बात थी, इसलिए मैंने सोचा मैंने आपसे भी शेयर करूँ और मैंने अपनी ही कुंडली में इस सूत्र को अप्लाई किया और सत्य पाया। इस तरह ज्योतिष में वक्री ग्रह के ऊपर लगातार रिसर्च की ज़रूरत है, तभी सही फलादेश संभव है। एक विद्वान के अनुसार वक्री ग्रह का यदि प्रत्यंतर चल रहा हो तो निश्चित रूप से अचानक बड़े प्रभाव देखने को मिलते हैं। इसलिए प्रत्यंतर दशा में वक्री ग्रह यदि चल रहा हो तो उस वक्त प्रेडिक्शन बहुत सोच विचार कर करें, क्योंकि फल एकदम अचानक मिलेंगे और बड़े प्रभाव से मिलेंगे। जैसे अभी जुपिटर वक्री है, किसी की कुंडली में यदि यह वक्री अवस्था में है और जुपिटर का ही प्रत्यंतर चल रहा हो तो ये गुरु बहुत अचानक अपने अच्छे या बुरे फल दे देंगे। इस तरह मित्रों, वक्री ग्रह के प्रभाव बड़े अचानक होते हैं और बहुत बृहत रूप से मिलते हैं। तो ये जो बातें मैंने संक्षेप में बताई हैं, आशा है ये ज्योतिष प्रेमियों को लाभान्वित करेंगी। इसी के साथ अपनी वाणी को मैं विराम देता हूँ। मिलेंगे अगले वीडियो में फिर किसी नए विषय के साथ। तब तक जय सिया राम, नमस्कार।